मेरे गुरुजन जिन्होंने मुझे यहाँ तक पहुँचाया, उनको शत शत नमन, प्रणाम। नमस्कार साथियों, नमस्कार दोस्तों, नमस्कार बच्चों, आप सभी को शिक्षक दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। मंजिलें उनको मिलती हैं जिनके सपनों में जान होती है। मंजिलें उनको मिलती हैं जिनके सपनों में जान होती हैं। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। साथियों, हर बार जो टीचर्स डे होता है वो स्कूल डेज़ में होता है, स्कूल में लेक्चर वगैरह होता है, भाषण होता है, बच्चों को कुछ मोटिवेशन होता है। तो मेरा जो आज का जो मोटिवेशन है, संडे होने के कारण उन सभी बच्चों को समर्पित है जो मेरे पुराने स्टूडेंट रहे हैं और आने वाले जो अभी प्रेजेंट में स्टूडेंट हैं, उन सभी को आज का जो मोटिवेशन वीडियो है उन सभी को समर्पित है। सभी को टीचर्स डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। तो साथियों, सीढ़ियाँ बेशक उन्हें मुबारक जिन्हें छत तक जाना है। सीढ़ियाँ बेशक उन्हें मुबारक जिन्हें छत तक जाना है। अपनी तो मंजिल है आसमां, रास्ता भी खुद ही बनाना है। अपनी तो मंजिल है आसमां, रास्ता भी खुद ही बनाना है। साथियों, जीवन में कई परेशानियां, मुसीबतें आती, लेकिन डटकर मुकाबला करना, मेहनत करना, आगे बढ़ना, ये जीवन में ध्यान रखना। प्रॉब्लम्स तो आती रहती हैं, तो problem are part of life, problem are part of life हमेशा रहेगी प्रॉब्लम लाइफ में। Solution are art life, art of life, उसका जो सॉल्यूशन है वही जीवन जीने की कला है। जिसको प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करना आ गया है, जीवन जीने की कला आ गई है। साथियों, कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो रतन टाटा जी ने भाषण के दौरान कही थी, महत्वपूर्ण बातें हैं। उन बातों के बारे में आज जिक्र करते हैं और जीवन में उनको उतारने की कोशिश कीजिएगा। जो वास्तविक चीज़ें हैं उनके बारे में बात करते हैं। पहली बात, पहला पॉइंट, जीवन उतार चढ़ाव से भरा है भाई। जीवन उतार चढ़ाव से भरा है, इसकी आदत बना लो। कभी उतार आएंगे, कभी चढ़ाव आएंगे, कभी मुसीबतें आएंगी, कभी सुख आएंगे, कभी दुख आएंगे। जीवन उतार चढ़ाव से भरा है, इसकी आदत बना लो। सफलता असफलता से कभी डरना नहीं, मेहनत करते रहिए। लोग तुम्हारे स्वाभिमान की परवाह नहीं करते, इसलिए पहले खुद को साबित करके दिखाओ। लोग तुम्हारे स्वाभिमान की परवाह नहीं करते, इसलिए खुद को साबित करके बताओ, फिर लोग मानेंगे। कॉलेज की पढ़ाई करने के बाद पांच आंकड़े वाली पगार की मत सोचो। कॉलेज की पढ़ाई करने के बाद पांच आंकड़ों की पगार के बारे में मत सोचो। एक रात में कोई वाइस प्रेसिडेंट नहीं बन जाता, एक रात में कोई वाइस प्रेसिडेंट नहीं बन जाता। इसके लिए अपार मेहनत करना पड़ती है, इसके लिए अपार मेहनत करना पड़ती है। हर कोई चंद्रगुप्त नहीं बन जाता, इसके लिए अपार मेहनत करनी पड़ती है।
अभी आपको अपने शिक्षक सख्त और डरावने लगते होंगे। अभी आपको अपने शिक्षक सख्त और डरावने लगते होंगे, क्योंकि आपके जीवन में बॉस नामक कोई प्राणी से पाला नहीं पड़ा है। आपके जीवन में बॉस नामक प्राणी से कोई पाला नहीं पड़ा। जिस दिन आपका बॉस से पाला पड़ेगा, जिस दिन आपका मालिक से पाला पड़ेगा, जहाँ पर आप काम कर रहे हैं वहाँ पर पाला पड़ेगा, उस दिन पता हो, पता चलेगा कि ये शिक्षक जो थे हमारे मार्गदर्शक थे। इन शिक्षकों ने जो वो वहाँ वाली जो सिचुएशन थी उससे तो ये सिचुएशन काफ़ी ख़तरनाक है। तो <coughs> अभी आपको अपने शिक्षक सख्त और डरावने लगते होंगे क्योंकि आपके जीवन में बॉस नामक प्राणी से पाला नहीं पड़ा। नेक्स्ट बात, तुम्हारी गलती सिर्फ तुम्हारी है, किसी के ऊपर दोषारोपण नहीं कीजिएगा। तुम्हारी गलती सिर्फ तुम्हारी है, तुम्हारी पराजय सिर्फ तुम्हारी है, किसी को दोष मत दो। गलती से सीखो और आगे बढ़ो, गलती से सीखो और आगे बढ़ो। तुम्हारी गलती सिर्फ तुम्हारी है, तुम्हारी पराजय सिर्फ तुम्हारी है, किसी को दोष मत दो, गलती से सीखो और आगे बढ़ो निरंतर। तुम्हारे माता-पिता तुम्हारे माता-पिता तुम्हारे जन्म से पहले इतने नीरस और उबाऊ नहीं थे। एक्चुअली ये जो टीन एज होती है नाइन्थ टू ट्वेल्थ, बच्चा अपने आप को होशियार समझने लगता है, माता-पिता को नीरस उबाऊ गलतियां निकालने लगता है, ज़्यादा सोचने लगता है, बस अपने हिसाब से चलने लगता है। तो तुम्हारे माता-पिता तुम्हारे जन्म से पहले इतने नीरस और उबाऊ नहीं थे जितना तुम्हें अभी लग रहा है। तुम्हारे माता-पिता ने पालन पोषण करने में उन्होंने इतना कष्ट उठाया कि उनका स्वभाव बदल गया। तुम्हारे माता-पिता तुम्हारे जन्म से पहले इतने नीरस और उबाऊ नहीं थे जितना तुम्हें अभी लग रहा है। पहले एनर्जी से भरे हुए थे। तुम्हारे माता-पिता ने पालन पोषण करने में उन्होंने इतना कष्ट उठाया कि उनका स्वभाव बदल गया, उनका स्वभाव बदल गया। सांत्वना पुरस्कार सिर्फ स्कूलों में देखने को मिलता है। सांत्वना के सांत्वना दे देते कि भैया कोई दिक्कत नहीं है। सांत्वना पुरस्कार सिर्फ स्कूलों में देखने को मिलते हैं, लेकिन बाहर की दुनिया के नियम अलग हैं। लेकिन बाहर की दुनिया के नियम अलग हैं। वहाँ हारने वाले को मौका नहीं मिलता, वहाँ हारने वाले को मौका नहीं मिलता, गलती करने वाले को दोबारा मौका नहीं मिलता। मेरी बातें समझ में आ रही होगी। सांत्वना पुरस्कार सिर्फ स्कूल में देखने को मिलता है, लेकिन बाहर की दुनिया के नियम कुछ अलग हैं। वहाँ हारने वाले को फिर मौका नहीं मिलता। जीवन के स्कूल में कक्षाएं नहीं होती, जीवन के स्कूल में कक्षाएं नहीं होती।
वहाँ महीने भर की छुट्टी नहीं मिलती, आपको सिखाने के लिए कोई समय नहीं देता, सब कुछ आपको खुद करना होता है, सब कुछ आपको खुद करना होता है। जीवन के स्कूल में कोई कक्षाएँ नहीं होती, वहाँ महीने भर की कोई छुट्टी नहीं होती, आपको सिखाने के लिए कोई समय नहीं देता, यह सब आपको खुद करना होता है। अगली बात, टीवी का जीवन सही नहीं होता। जो आप टीवी में सीरियल्स देख रहे हो, मूवीज़ देख रहे हो, ज़रूरी नहीं है कि वो उसको आप फॉलो करो। टीवी का जीवन सही नहीं होता और जीवन टीवी के सीरियल नहीं होते। टीवी का जी टीवी का जीवन सही नहीं होता और जीवन टीवी के सीरियल नहीं होते। सही जीवन में आराम नहीं होता, सही जीवन में आराम नहीं होता, सिर्फ काम और सिर्फ काम होता, सिर्फ काम और सिर्फ काम होता। नेक्स्ट पॉइंट इम्पोर्टेंट बच्चों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, लगातार पढ़ाई करने वालों और कड़ी मेहनत करने वाले अपने मित्रों को कभी मत चिढ़ाओ। लगातार पढ़ाई करने वाले और मेहनत करने वाले अपने मित्रों को कभी मत चिढ़ाओ। एक समय ऐसा आएगा कि तुम्हें उनके नीचे काम करना पड़ेगा। लगातार पढ़ाई करने वाले और कड़ी मेहनत करने वाले अपने मित्रों को कभी मत चिढ़ाओ। एक दिन ऐसा आएगा कि तुम्हें उनके नीचे काम करना पड़ेगा। ये जीवन की वास्तविकता है। तो साथियों, बेस्ट ऑफ लक, आप जीवन में प्रगति करें, उन्नति करें। और मेरे टीचर्स को मेरा प्रणाम, मेरे बच्चों को बहुत बहुत आशीर्वाद, और पढ़ाई जारी रखें। जीवन पर्यंत सीखना चलता रहता है। शिक्षक जिनसे हम सीख रहे हैं, माँ बाप से सीख रहे हैं, माँ बाप भी हमारे लिए शिक्षक हैं, जिनसे हमें जो है आगे बढ़ने को, सीखने को मिलता है। तो उन सभी को जो है Teachers Day समर्पित। एक बार पुनः आप सभी को शिक्षक दिवस की शुभकामनाएं, बधाई, धन्यवाद।